स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel Rajabhoj ITI पे। दोस्तों ये पेपर 13 अगस्त का है जो अभी सीबीटी पेपर हुआ है आईटीआई छात्रों का और सेकंड ईयर के स्टूडेंटों का पेपर है। 13 अगस्त का जो फर्स्ट शिफ्ट का हुआ था उसका वीडियो मैं बना दिया हूँ, जो क्वेश्चन बच्चों ने बताया था। ये 13 अगस्त सेकंड शिफ्ट का पेपर है। आइए मैं आपको बता देता हूँ कि क्या क्या पूछा गया था 13 अगस्त सेकंड शिफ्ट के पेपर पे। कंप्लीट आप लोग ज़रूर लास्ट तक देखिए। क्वेश्चन अच्छे आए थे। जो इसके पहले मैं निमी के कुछ पीडीएफ का सोल्यूशन करवाया था उसी से फंसे हुए हैं और सारे बच्चों का कमेंट भी यही आ रहा है कि जो सर आपने वीडियो बनवाया था, जो आपने तैयारी करवाया था इसके पहले, सारे क्वेश्चन वही के आए हुए हैं। तो आप लोग भी देख लीजिए क्या वही आया है या दूसरा आया है, क्योंकि जो बच्चों के द्वारा कमेंट में बताए गए हैं उन्हीं का सोल्यूशन मैं करा रहा हूँ। चलिए आते हैं क्वेश्चन पर। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। दोस्तों मैं एक बात और बता देता हूँ कि हमारे चैनल में तरह तरह के कंटेंट प्रोवाइड हैं, वैकेंसी से लेकर और पेपर से लेकर इंटरव्यू के क्वेश्चन कुछ भी अपलोड हैं, तो आप लोग ज़रूर देखा करो क्योंकि आपके लिए बहुत हेल्पफुल क्वेश्चन पेपर मैं अपलोड कराता हूँ, तरह तरह के वीडियो प्रोवाइड कराता हूँ। चलिए आते हैं आज के फर्स्ट नंबर प्रश्न में। प्रश्न ये आया था कि आच्छादित पोल मोटर में यक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम। आच्छादित पोल मोटर होता है शेडेड पोल मोटर। दोस्तों यहाँ पे शेडेड पोल मोटर पे यक्स के रूप में क्रॉस दिया हुआ है, पूछ रहा इस पार्ट का नाम क्या है। I hope सबको मालूम होगा, इस पार्ट का नाम है रोटर घुमाओ शुरू करें। ठीक, राइट आंसर है ये सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। अगला जैसे प्रश्न दिया गया है, कौन सी मोटर में आधी कुंडल बाइंडिंगर होती है? ऐसी कौन सी मोटर जिसमें आधी कुंडल बाइंडिंग होती है? ऑप्शन ए दिया है मिक्सर, ऑप्शन बी दिया है ग्राइंडर, ऑप्शन सी दिया छत का पंखा, ऑप्शन डी दिया है वॉशिंग मशीन। ठीक, तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है, इसका राइट आंसर सी नंबर होगा, छत का पंखा। ठीक, राइट आंसर ये जी सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन हर साल आए हुए हैं, इस साल भी आए हुए हैं। आपका पेपर यदि अभी बाकी है तो आप ज़रूर देखिए क्योंकि अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत सरल क्वेश्चन है। अगला जैसे प्रश्न आया था कि मोटर शुरू होने के बाद अपकेंद्रीय स्विच का डिसकनेक्टिंग नहीं किया जाता तो क्या प्रभाव पड़ता है? यानी जब मोटर चालू हो जाता है तो जो सेंट्रीफ्यूगल स्विच होती है, जिसको बोलते हैं अपकेंद्रीय स्विच, अपकेंद्रीय स्विच को हम ऑफ नहीं करते, डिस्कनेक्ट नहीं करते तो क्या हो सकता है? ऑप्शन दिया है मोटर सामान्य रूप से चलेगी, ऑप्शन बी है मोटर तुरंत बंद हो जाएगी, ऑप्शन सी है स्टार्टिंग वाइंडिंग जल जाएगी, ऑप्शन डी है मोटर बहुत धीमी गति से चलेगी। ठीक, यदि हम सेंट्रीफ्यूगल स्विच को ऑफ नहीं करते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि जो हमारी मोटरें होती हैं, <clears throat> तो यहाँ पे जिससे आपको चार ऑप्शन मिल गए होंगे, आपको डाउट भी होगा कि मोटर बंद हो गई कि जलेगी क्या होगी, तो मोटर की जो स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है जल जाती है। ठीक, क्योंकि स्टार्टिंग वाइंडिंग के सीरीज में सेंट्रीफ्यूगल स्विच लगाया जाता है। अगला प्रश्न आया था, अल्टरनेटर के भाग का नाम क्या है। दोस्तों यहाँ पे आपको बताना है पार्ट्स ऑफ ए अल्टरनेटर। इस अल्टरनेटर में यहाँ जो हम दिखा रहे हैं गोला करके, इस पार्ट का नाम पूछा था और इस पार्ट का नाम क्या है ये आपको बताना है। ऑप्शन ए है स्टेटर, ऑप्शन बी है उत्तेजक, ऑप्शन सी है salient pole rotor. Right answer C number होगा, सेलिएंट पोल का ही रोटर है। अगला जैसे ये दिया है, कन्वर्टर का नाम क्या है। अब आपको एक कन्वर्टर दिखाई दे रहा है। ठीक, अब इस कन्वर्टर का नाम बताना है। Three phase AC supply input हो रही है और जो डीसी वोल्टेज आउटपुट में मिल रही है। ठीक, अब आपको बताना है कि ये छः रेक्टिव वो डायोड लगे हुए हैं। ये देखिए इधर तीन डायोड लगे हुए हैं, तीन डायोड ये हुए हैं, ये छः डायोड लगे हुए हैं। तो ऐसे जो रेक्टिफायर होते हैं, तो ऐसे रेक्टिफायर को हम लोग three phase full wave rectifier भी बोलते हैं। यदि आपके पास ऑप्शन पे ये नहीं है, जैसे ऑप्शन पहला दिया है मेटल रेक्टिफायर, इसका राइट आंसर होगा सिलिकॉन नियंत्रित रेक्टिफायर, दृष्टिकारी बोलते हो रेक्टिफायर को हिंदी नाम। ठीक, सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर, इसका right answer is D number correct हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे छः डायोड लगाए गए हैं और एस सी आर का सिंबल कुछ इस तरह के होता है। ठीक, तो इसीलिए इसको बोलते हैं silicon control rectifier. Right answer is D number correct हो जाएगा। अगला प्रश्न बहुत अच्छा आया था, ये भी प्रश्न है, तुल्यकालिक मोटर में डैम्पर बाइंडिंग का क्या कार्य है। दोस्तों जो तुल्यकालिक मोटर होती है जिसको बोलते हैं सिंक्रोनस मोटर, उसमें जो डैम्पर वाइंडिंग होती है, तो डैम्पर वाइंडिंग लगाने से मोटर सेल्फ स्टार्ट हो जाती है, यानी जो सिंक्रोनस मोटर होती है वो शुरू हो जाती है, चलने लगती है। ठीक, अगला प्रश्न दिया गया है, डीसी जनरेटर के भाग का नाम बताइए। दोस्तों जो जी डीसी जनरेटर है, अब इस डीसी जनरेटर के पार्ट्स का नाम बताना है। इसके पहले भी ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ, शायद आपने पढ़े भी होंगे, देखे भी होंगे। अब ये बताना है जो पार्ट दिख रहा है कौन सा पार्ट है, क्या नाम है, बहुत सरल है। ऑप्शन ए दिया है side end plate, option B दिया पोलसू लेमिनेटेड, ऑप्शन सी दिया है कम्यूटेटर खंड, ऑप्शन डी दिया है armature core lamination. Right answer D number हो जाएगा।
अगला जैसे प्रश्न दिया गया है, एक मिनट, कंपाउंड जनरेटर का नाम क्या है यदि शंट फील्ड आर्मेचर के साथ पैरेलल में जुड़ा हुआ है? बहुत सरल क्वेश्चन है। ऐसे कंपाउंड जनरेटर का नाम बताना है कि यदि शंट फील्ड आर्मेचर के साथ पैरेलल पे जुड़ा हुआ है, तो ऐसे जनरेटर को शॉर्ट शंट कंपाउंड जनरेटर बोलते हैं। लॉन्ग शंट कंपाउंड जनरेटर क्या होता है कि आर्मेचर के साथ सीरीज और शंट दोनों वाइंडिंग पैरेलल पे जुड़ी होती है। अगला जैसे प्रश्न दिया गया है, डीसी जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत कम क्यों है? दोस्तों जो डीसी जनरेटर होती है उसका जो आर्मेचर प्रतिरोध होता है उसका बहुत कम क्यों है? क्योंकि आर्मेचर धारा कम करें, दूसरा है आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप को कम करें, कम वजन के साथ आर्मेचर चलाएं, आर्मेचर का तापमान कम करें। ठीक, हम लोग क्यों रखते हैं डीसी जनरेटर के जो आर्मेचर का रेजिस्टेंस कम से कम इसलिए रखते हैं क्योंकि आर्मेचर की जो वोल्टेज ड्रॉप होती है उसको ताकि कम करके रखें। Right answer is B number correct हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा ये है, लंबी दूरी की वितरण लाइनों के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है? दोस्तों जो लंबी दूरी के ट्रांसमिशन लाइन होती है या वितरण लाइन होती है उसके लिए जो हम लोग जनरेटर का यूज करते हैं, पहला दिया शंट जनरेटर, दूसरा श्रेणी, तीसरा डिफरेंशियल, चौथा कम्युलेटिव कंपाउंड। लंबी दूरी के लिए कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर का यूज करते हैं, जो वोल्टेज ड्रॉप होता है उसको पूर्ति करता है हमारा जनरेटर। अगला प्रश्न ये था, आर्क वेल्डिंग के लिए किस प्रकार के डीसी जनरेटर का उपयोग किया जाता है? दोस्तों जो आर्क वेल्डिंग होती है उसके लिए जो डीसी जनरेटर होता है उसका यूज, ऑप्शन ए है शंट जनरेटर, ऑप्शन बी है सीरीज जनरेटर, ऑप्शन सी है differential compound generator, option D है कम्युलेटिव कंपाउंड जनरेटर। छत्तीस नंबर के इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा C number differential compound generator. Right answer is C number correct हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है हमारा, सिक्सटी एट, डीसी मोटर के प्रकार के नाम दो। दोस्तों जो डीसी मोटर है, टाइप्स ऑफ डीसी मोटर प्रकार दिख रहा है, ए वन ए टू आर्मेचर का है, ये फील्ड वाइंडिंग है, ई वन ई टू दिख रहा है, डी वन डी टू। ये सबको मालूम होगा कि आर्मेचर के केबल पैरेलल पे शंट फील्ड वाइंडिंग की गई है और ऐसे जनरेटर को हम लोग शॉर्ट शंट कंपाउंड जनरेटर कहते हैं। जो जनरेटर के आर्मेचर में सीधे पैरेलल पे फील्ड वाइंडिंग दी जाती है उसको शॉर्ट शंट कंपाउंड जनरेटर बोलते हैं। और ऐसे जनरेटर जिसमें आर्मेचर की सीरीज और शंट दोनों पैरेलल पे होती है उसको हम लोग लॉन्ग शंट कंपाउंड जनरेटर बोलते हैं। ठीक।
चलो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, OH लाइनों में क्रॉस आर्म का उद्देश्य क्या है? दोस्तों OH यानी ओवरहेड लाइन होती है, उसमें जो आर्म लगाए जाते हैं, क्रॉस आर्म क्यों लगाए जाते हैं? जैसे ऑप्शन दिए हैं, ओवरहेड लाइन को पोल को अधिक सहारा प्रदान करें। अगला दिया है कंडक्टर के बीच शॉर्ट सर्किट से रक्षा करें। अगला दिया है खंभों के बीच रेखा की शिथिलता को कम करें। डी नंबर दिया है इंसुलेटेड पकड़े हुए कंडक्टर को किधर से जकड़ना है। क्रॉस आर्म जो दोस्तों लगाया जाता है वही लगाया जाता है कि इंसुलेशन को पकड़ के रखे, जो इंसुलेटर होते हैं, ताकि कंडक्टर इधर उधर ना जाए। इसका right answer is D number correct हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न ये है, एसी और डीसी आपूर्ति दोनों में किस प्रकार के रिले का उपयोग किया जाता है? दोस्तों जो एसी और डीसी दोनों प्रकार की जो रिले होती है, ऑप्शन ए है रीड रिले, ऑप्शन बी है आवेग रिले, ऑप्शन सी है थर्मल रिले, ऑप्शन डी है क्लैम्पर प्रकार का armature relay. Right answer is C number हो जाएगा thermal relay, sorry B number हो जाएगा आवेग रिले। ठीक, अगला जैसे प्रश्न दिया गया है, प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर का क्या फ़ायदा है? PWR होता है, प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर होता है, उसका फ़ायदा पूछा गया है। ऑप्शन ए है कोई गर्मी नहीं होती, ऑप्शन बी दी है उच्च तापीय दक्षता, ऑप्शन सी दी है इसमें उच्च शक्ति घनत्व, ठीक, और ऑप्शन डी दिया है धातु की सतह का तापमान कम है। तो इसमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं। जो प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर होता है उसका फ़ायदा ये होता है कि इसमें उच्च शक्ति घनत्व है। Right answer is C number correct हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न ये है, पवन ऊर्जा उत्पादन में कौन सी डिवाइस हवा की गति को महसूस करती है? जो पवन ऊर्जा उत्पादन में ऐसी कौन सी डिवाइस है जो हवा की गति को महसूस करती है? ऑप्शन ए है उत्तेजक इकाई, ऑप्शन बी दिया टर, टरबाइन कंट्रोलर, ऑप्शन सी दिया चॉपर कंट्रोलर, ऑप्शन डी दिया लाइन नियंत्रक इकाई। इसका राइट आंसर होगा बी नंबर टरबाइन कंट्रोलर। ठीक, अगला जैसे प्रश्न दिया गया, यूपीएस को पूरे लोड के साथ ट्रिप करने का कारण क्या है? यूपीएस सबको मालूम होगा, बैटरी के जो बैकअप से अपन लोग चलाते हैं घरों की लाइटें।
तो फुल लोड के साथ ट्रिप करने का कारण है, पहला है मुख्य आपूर्ति विफलता, दूसरा दिया गलत ओवरलोड सेटिंग, तीसरा दिया है बैटरी चार्ज इनपुट फ्यूज उजड़ जाना, उड़ जाना, बैटरी टर्मिनल में ढीला कनेक्शन डी नंबर दिया है। राइट आंसर इसका जो होगा वो होगा बी नंबर, गलत ओवरलोड सेटिंग, इसीलिए पूरे लोड के साथ ट्रिप करने का कारण बनता है। <clears throat> अगला प्रश्न है, वर्ग तरंग इन्वर्टर का उपयोग कहाँ किया जाता है? ठीक, जो वर्ग तरंग इन्वर्टर होती है, पहला दिया कंप्यूटर, दूसरा दिया टीवी रिसीवर, तीसरा दिया है डीवीडी प्लेयर, चौथा दिया सामान्य प्रकाश व्यवस्था। वर्ग तरंग तरंग जो इन्वर्टर है उसका उपयोग, इसका डी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, सामान्य प्रकाश व्यवस्था में किया जाता है। राइट आंसर is D number correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, डीसी ड्राइव में बीओपी का पूर्ण रूप। दोस्तों जो डीसी ड्राइव होती है उसमें बीओपी फुल फॉर्म पूछा गया है, इसका राइट आंसर होगा B number, basic operational panel होता है। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आपके पेपर पे पूछे गए हैं और मैंने ढूंढ ढूंढ कर करा दिया है। आप लोग यदि चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you.